प्रश्न छः का तीन, यदि किसी भिन्न का हर उसके अंश में जोड़ दिया जाए और उसका अंश हर में से घटा दिया जाए तो भिन्न ग्यारह बटा तीन हो जाता है, वह भिन्न ज्ञात कीजिए यदि उसका अंश हर से तीन कम है। तो प्रश्न छः का तीन, तो लिखेंगे माना कि माना कि भिन्न का माना कि भिन्न का अंश बराबर x और हर बराबर y है। तो क्या मान लेंगे, भिन्न का जो अंश है वो x है और हर है y, अतः भिन्न क्या हो जाएगा, भिन्न बराबर x बटा y। ठीक है, तो अंश ऊपर रहता है और हर नीचे रहता है, यानी भिन्न हो जाएगा x बटा y। अब लिखेंगे प्रश्न से, तो कह रहा है कि यदि किसी भिन्न का हर उसके अंश में जोड़ दिया जाए, तो देखिए यदि किसी भिन्न का हर उसके अंश में जोड़ दिया जाए तो अंश x है और हर y है, तो कह रहा है जोड़ने के लिए, तो x प्लस वाई हो जाएगा, और उसका अंश हर में से घटा दिया जाए, तो उसका अंश हर में से घटा दिया जाए तो हर y है और अंश है x, तो कह रहा है उसका अंश हर में से घटा दिया जाए, तो देखिए हर में से यानी y में से x घटा देंगे तो भिन्न हो जाता है ग्यारह बटा तीन। तो जैसे प्रश्न में कह रहा है उसी तरह हम इसको करके लिख देंगे, यानी x प्लस वाई बटा y माइनस एक्स बराबर ग्यारह बटा तीन हो गया। तो इससे हम पहला समीकरण ज्ञात कर लेंगे। ठीक है, इससे हम पहला समीकरण ज्ञात करेंगे, तो तिरछा गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन एक्स प्लस तीन बाई बराबर ग्यारह बाई माइनस ग्यारह एक्स। देखिए तीन से एक्स प्लस वाई को गुना किए हैं और ग्यारह से बाई माइनस एक्स को गुना किए हैं, तो इस तरह लिख लेंगे। तो इसको इस तरह लिख सकते हैं आप, तीन एक्स प्लस ग्यारह एक्स प्लस तीन बाई माइनस ग्यारह बाई बराबर शून्य। एक्स वाले को एक साथ किए हैं तो माइनस ग्यारह एक्स इधर जाके प्लस ग्यारह एक्स हो जाएगा, ग्यारह बाई बराबर के बायां तरफ आके माइनस ग्यारह बाई हो जाएगा, और दायां तरफ कुछ नहीं बचा तो इधर शून्य लिख लेंगे। तो कितना हो गया, तीन एक्स प्लस ग्यारह एक्स, ग्यारह तीन हो गया चौदह एक्स चौदह एक्स और ग्यारह में से तीन गया तो तो ग्यारह तीन चौदह एक्स हो गया। तीन बाई माइनस ग्यारह बाई क्या हो जाएगा, माइनस आठ बाई बराबर शून्य। ये हो गया पहला समीकरण। तो पहला समीकरण निकल चुका है चौदह एक्स माइनस आठ बाई बराबर शून्य। अब देखिए, अब प्रश्न में देख रहे, प्रश्न में अब क्या कह रहा है, वह भिन्न ज्ञात कीजिए यदि उसका अंश हर से तीन कम है। तो देखिए कह रहा है कि वह भिन्न ज्ञात कीजिए यदि उसका अंश हर से तीन कम है, यानी यानी अंश जो है हर से तीन कम है, तो x बराबर बाई माइनस तीन लिख लेंगे। ठीक है, क्या कह रहा है कि अंश हर से तीन कम है, अंश जो है हर से, तो हर है बाई, तो बाई में तीन घटाएंगे, तो ये हो गया दूसरा समीकरण, इससे मालूम होगा। तो ये प्रश्न में दिया हुआ है। अब देखिए इसको हम लिख लेंगे, x माइनस बाई बराबर माइनस तीन, ये हो गया दूसरा समीकरण। बाई को दायां से बायां तरफ ले जाएंगे तो माइनस बाई हो जाएगा, तो ये दूसरा समीकरण हो गया। अब लिखेंगे, अब पहला समीकरण है चौदह एक्स माइनस आठ बाई और दूसरा समीकरण है एक्स माइनस बाई। ठीक है, तो किसी एक को बराबर करना होगा, तो इसमें देखिए आठ से हम गुना कर देते हैं तो आठ बाई ये भी हो जाएगा, आठ बाई ये भी हो जाएगा। तो हम लिखेंगे समीकरण पहला घटाओ समीकरण दूसरा गुना आठ से, यानी समीकरण पहला में से समीकरण दूसरा में आठ गुना करके घटाएंगे। ठीक है, तो हो जाएगा, तो समीकरण पहला कितना है, समीकरण पहला है चौदह एक्स माइनस आठ बाई बराबर शून्य, यह है समीकरण पहला। अब समीकरण दूसरा में आठ से गुना करेंगे, ठीक है, तो समीकरण दूसरा देखिए यह है, तो आठ से गुना करेंगे तो आठ एक्स हो जाएगा माइनस आठ वाई हो जाएगा बराबर आठ में तीन से गुना करेंगे यानी माइनस चौबीस। अब इसको घटाना है, देखिए घटाव का चिन्ह दिए हैं, यानी समीकरण पहला में से समीकरण दूसरा में आठ गुना करके घटाना है, तो घटाना है तो चिन्ह बदलेगा, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, माइनस है तो प्लस, माइनस आठ बाई और प्लस आठ बाई शून्य आ जाएगा। चौदह में से आठ गया तो छः एक्स, छः एक्स बराबर चौबीस, देखिए प्लस चौबीस ये वाला चिन्ह अब लगेगा, तो एक्स बराबर कितना आ गया, अतः x बराबर आ जाएगा चौबीस बटा छः यानी छः चौक चौबीस। तो x का मान आ चुका है चार, x का मान कितना आ गया है चार। अब लिखेंगे समीकरण, समीकरण दूसरा में, तो देखिए किसी में भी मान रख सकते हैं, या तो पहला में रख लें समीकरण पहला में x का मान, या समीकरण दूसरा में, आंसर तो आ ही जाएगा। तो समीकरण दूसरा में x का मान रखने पर, समीकरण दूसरा में x का मान रखने पे, तो समीकरण दूसरा है x माइनस वाई बराबर माइनस तीन। तो देखिए x के जगह पे चार रखते हैं तो चार माइनस वाई बराबर माइनस तीन, तो y बराबर क्या हो जाएगा, अतः y बराबर चार प्लस तीन यानी सात हो जाएगा। ठीक है, चार प्लस तीन, देखिए y को इधर किए हैं दायां तरफ और माइनस तीन को बायां तरफ ले गए हैं तो कितना हो गया सात। तो लिखेंगे अतः, अतः हमसे क्या पूछ रहा है यहाँ पे, वह भिन्न ज्ञात कीजिए। तो देखिए भिन्न बराबर, तो भिन्न बराबर क्या हो जाएगा, x बराबर कितना आया है चार और y बराबर सात आया है, तो x को अंश माने थे तो चार को ऊपर लिखेंगे सात को नीचे, यानी भिन्न कितना आ गया चार बटा सात, इसका उत्तर। तो इसका उत्तर आ चुका है। तो इस तरह से प्रश्न छः का तीन हल करेंगे। प्रश्न छः का चार, किसी भिन्न के हर और अंश में दो जोड़ने पर वह नौ बटा ग्यारह हो जाता है। यदि हर और अंश दोनों में तीन जोड़ दिया जाता है तो वह पाँच बटा छः हो जाता है। भिन्न ज्ञात करें। तो प्रश्न छः का चार, तो लिखेंगे माना कि भिन्न, माना कि भिन्न का अंश बराबर x और हर बराबर बाई है, बाई है, ठीक है। तो अंश को x और हर को बाई मान लेंगे, अतः भिन्न क्या हो जाएगा, भिन्न बराबर हो जाएगा x बटा बाई, क्योंकि अंश x है तो x अंश को ऊपर लिखते हैं और हर को नीचे, यानी x बटा बाई हो जाएगा भिन्न। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से, तो प्रश्न से क्या कर रहा है, किसी भिन्न के हर और अंश में दो जोड़ने पर, ठीक है, किसी भिन्न के हर और अंश में दो जोड़ने पर, तो हर में अंश में भी दो जोड़ेंगे और हर में भी दो जोड़ेंगे, जोड़ने पर वह नौ बटा ग्यारह हो जाता है, नौ बटा ग्यारह हो जाता है, ठीक है। तो इससे हम पहला समीकरण ज्ञात कर लेंगे, तिरछा गुना करेंगे तो हो जाएगा ग्यारह एक्स प्लस ग्यारह दूनी बाईस बराबर नौ गुना बाई नौ बाई प्लस नौ दूना अठारह, ठीक है। तिरछा गुना करेंगे तो ग्यारह एक्स प्लस ग्यारह दूना बाईस बराबर नौ बाई प्लस नौ दूना अठारह, इस तरह लिख लेंगे। तो इसको हम लिख सकते हैं ग्यारह एक्स माइनस नौ बाई बराबर अठारह माइनस बाईस, ठीक है। देखिए नौ बाई को इधर लाएंगे, बाईस को इधर ले जाएंगे, दायां से बायां, बायां से दायां करेंगे तो ये चिन्ह बदल जाएगा। तो कितना आ गया, ग्यारह एक्स माइनस नौ बाई बराबर अठारह में से बाईस गया तो माइनस चार। इसको हम पहला समीकरण लिख लेंगे। देखिए पहला समीकरण ज्ञात हो चुका है। अब फिर से प्रश्न पढ़ेंगे तो कह रहा है कि यदि हर और अंश में दोनों में तीन जोड़ दिया जाता है तो वह पाँच बटा छः हो जाता है। क्या कह रहा है कि अंश और हर में तीन जोड़ दिया जाता है तो अंश में भी तीन जोड़ेंगे और हर में भी तीन जोड़ेंगे, ठीक है। तो कितना कह रहा है, वह पाँच बटा छः हो जाता है। कितना हो जाता है, पाँच बटा छः। तो इससे अब हम दूसरा समीकरण ज्ञात करेंगे, तिरछा गुना करेंगे तो हो जाएगा छः एक्स प्लस छः तिया अठारह बराबर पाँच से गुना करेंगे तो पाँच बाई प्लस पाँच तिहाई पंद्रह, ठीक है, तो ये हो जाएगा छः एक्स माइनस पाँच बाई बराबर पंद्रह माइनस अठारह, बायां से दायां और दायां से बायां करने पे चिन्ह बदलेगा, तो कितना आ गया छः एक्स माइनस पाँच बाई बराबर पंद्रह में से अठारह गया तो माइनस तीन। ये हो गया दूसरा समीकरण, इसको हम लिख लेंगे। ठीक है, ये हो गया दूसरा समीकरण। तो पहला और दूसरा समीकरण ज्ञात हो चुका है। अब देखिए किसी एक को बराबर करेंगे, ठीक है, तो तो लिखेंगे यहाँ पे समीकरण पहला, समीकरण पहला गुना पाँच, समीकरण पहला गुना पाँच माइनस समीकरण दूसरा गुना नौ से, यानी समीकरण पहला में पाँच गुना करेंगे और समीकरण दूसरा में नौ गुना करेंगे और फिर घटा देंगे। तो समीकरण पहला में पाँच गुना करते हैं, तो समीकरण पहला है ग्यारह एक्स, तो ग्यारह में पाँच गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा पचपन एक्स, पचपन एक्स माइनस नौ पचे पैंतालीस बाई बराबर माइनस बीस, पाँच चौक बीस यानी माइनस बीस। ठीक है, समीकरण पहला में नौ, ये पाँच से गुना किए हैं, तो देखिए ग्यारह पचे पचपन, नौ पचे पैंतालीस, पाँच चौक बीस। अब समीकरण दूसरा में नौ से गुना करते हैं, तो समीकरण दूसरा यहाँ पे है, तो नौ छक चौवन, नौ पचे पैंतालीस, नौ तिया सत्ताईस यानी माइनस सत्ताईस। अब इसको घटाना है तो चिन्ह बदलेगा, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, माइनस है तो प्लस, ये माइनस ये प्लस कट गया। पचपन में से चौवन गया तो एक्स, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा प्लस सत्ताईस माइनस बीस यानी सात, तो एक्स बराबर देखिए सात आ चुका है। ठीक है, अब लिखेंगे समीकरण, समीकरण पहला में, समीकरण पहला में x का मान रखने पर, समीकरण पहला में x का मान रखने पर, तो समीकरण पहला क्या है, ग्यारह एक्स माइनस नौ बाई बराबर माइनस चार। तो इसमें हम x का मान रखेंगे तो ग्यारह गुना सात, x बराबर सात आया है, माइनस नौ बाई बराबर माइनस चार, तो ग्यारह सते सतहत्तर माइनस नौ बाई बराबर माइनस चार, तो कितना आ जाएगा, माइनस नौ बाई बराबर माइनस चार माइनस सतहत्तर, सतहत्तर को इधर ले जाएंगे तो बाई बराबर कितना आ जाएगा, माइनस चार और माइनस सतहत्तर, सात चार ग्यारह, यानी इक्यासी माइनस इक्यासी बटा माइनस नौ हो जाएगा। तो कितना आ जाएगा, नौ नौ इक्यासी, देखिए माइनस माइनस प्लस, यानी बाई बराबर नौ आ गया है। तो लिखेंगे अतः, क्या पूछ रहा था हमसे, भिन्न ज्ञात करें, तो लिखेंगे अतः भिन्न बराबर, भिन्न था x बटा बाई, x कितना आया था सात, x अंश है तो सात को ऊपर लिख लेंगे, बाई क्या हर है, बाई बराबर नौ, यानी भिन्न हो जाएगा सात बटा नौ, तो इसका उत्तर आ जाएगा सात बटा नौ। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।